Hello students, welcome to our channel. Lecture number 14 है आज हमारा, बिजनेस चैप्टर हम पढ़ रहे हैं FYBCom में। अब आगे के जितने भी लेक्चर्स आपने नहीं देखे हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे बिजनेस के बारे में हम काफ़ी सारी चीज़ें स्टडी कर रहे हैं। आज हम देखने वाले हैं Strategy Alternatives. ऑल्टरनेटिव्स ऑप्शंस बहुत सारे रहते हैं, ठीक है। ऑल्टरनेटिव्स हम कहेंगे, कोई भी काम करना हो तो बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स हैं हमारे पास। अब Strategy Alternatives क्या होगा बिजनेस में? बिजनेस को Strategy Alternatives अडॉप्ट करने होते हैं, उसे स्ट्रेटजी सिलेक्ट करना होता है ताकि वो बिजनेस सक्सेसफुल हो सके, ठीक है। स्ट्रेटजी हम किसे कहेंगे? बिजनेस जो प्रेजेंट सिचुएशन में जहाँ पर है, जिस लेवल पे है, अब फ्यूचर में वो कहीं आगे जाने की तो सोचेगा, ठीक है। अभी बिजनेस ऐसे सोच रहा है करंट सिचुएशन में हमारी दो ब्रांच है, हमें फ्यूचर में और ब्रांच ओपन करनी है और तीन ब्रांच ओपन करनी है, या फिर फ़िलहाल में हम आ, कुछ तीन चार प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, हमें फ्यूचर में और भी वैरायटी सेल करना है। तो प्रेजेंट सिचुएशन से ये जो फ्यूचर में जाना है, ठीक है, वहाँ तक पहुँचना है, तो उसके लिए हम क्या-क्या एक्टिविटीज़ करेंगे उसे हम कहेंगे स्ट्रेटजी बनाना। क्या-क्या चीज़ें हम फॉलो करेंगे। जैसे दो ब्रांच है और तीन ओपन करनी है तो हम क्या करेंगे, क्या-क्या एक्टिविटीज़ को हम फॉलो करने वाले हैं, उसे हम कहेंगे स्ट्रेटजी। अब ये स्ट्रेटजीज अलग-अलग तरह की हो सकती है, तो यहाँ पे हम उसी को पढ़ने वाले हैं कि क्या-क्या ऑल्टरनेटिव्स होते हैं स्ट्रेटजी के अंदर। Now organizations need to adopt certain strategy. William F. Glueck in the book Strategic Management has identified the strategic alternative into four broad groups. चार ग्रुप में डिवाइड किया गया, कौन-कौन से तरह के स्ट्रेटजीज हो सकते हैं। सबसे पहला है stable growth strategy, next one is growth strategy, उसके बाद आता है रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटजी एंड उसके बाद है कॉम्बिनेशन स्ट्रेटजी। ये सारे ही स्ट्रेटजी को हम एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे कि बिजनेस कौन सी स्ट्रेटजी अडॉप्ट कर सकता है किस तरह की सिचुएशन में। नाउ सबसे पहला आता है स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी। स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी, कुछ कुछ बिजनेसेस जब स्टार्ट हो जाते हैं, अब नॉर्मली बिजनेस हमेशा ग्रो करना ही चाहता है, ठीक है। अब कोई कोई बिजनेस में वो लोग थोड़ा ग्रो हो गया, थोड़ा ग्रोथ हो रहा है, वो लोग उसी में सेटिस्फाइड रहते हैं कि चलो ये जो हमारा ग्रोथ हुआ है वो बराबर है, अब इसी लेवल पे हम ग्रोथ करते रहेंगे, ठीक है। अभी मार्केट शेयर की हम बात करें, कोई भी प्रोडक्ट हम सेल कर रहे हैं, मान लो मोबाइल फ़ोन है या इलेक्ट्रॉनिक गुड्स है या कोई भी प्रोडक्ट सेल किया जा रहा है, तो हम देखेंगे कि हम जिस भी मार्केट में सेल कर रहे हैं प्रोडक्ट को, जिस भी मार्केट में हम ऑपरेट कर रहे हैं, वहाँ पे अभी मान लो हमारा ग्रोथ कितना हो रहा है, टेन परसेंट हुआ या ट्वेंटी परसेंट हुआ, जो भी एग्जाम्पल हम ले रहे हैं, मान लो ट्वेंटी परसेंट हम हमारा मार्केट शेयर हुआ है, ग्रो कर रहे हैं हम, तो बिजनेस क्या सोचेगा, चलो ये तो बराबर है, ट्वेंटी परसेंट से हमने ग्रो किया, ये बराबर है, हम इसी रेट से ग्रो करते रहेंगे, ठीक है। उसे हम कहेंगे स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी। अब बिजनेस ऐसा नहीं सोच रहा है चलो ट्वेंटी परसेंट मार्केट शेयर इस बार हमने अचीव किया है, अभी नेक्स्ट हम ट्राई करेंगे फोर्टी परसेंट अचीव करने का, तो इसका मतलब क्या हुआ, बिजनेस और ही आगे की सोच रहा है और भी बहुत ज़्यादा ग्रो होना है, वैसे नहीं सोचेगा। यहाँ पे बिजनेस कुछ हद तक स्टेबल रहने की ट्राई करेगा कि चलो हम ट्वेंटी परसेंट से ग्रो कर रहे हैं तो बराबर है, हम उसी लेवल पे काम करते रहेंगे, उतना ही हम एवरी टाइम ग्रो करते जाएंगे। That is stability strategy. Now stability strategy aims at stable growth. Growth करना है यहाँ पे, लेकिन हम स्टेबल ग्रोथ करते जाएंगे। The firm using this strategy concentrate on current products and market. Current product and market पे ही कंपनी फोकस करेगी। मान लो जो भी प्रोडक्ट कंपनी बेच रही है, लैपटॉप बेच रही है, मोबाइल फ़ोन है या कोई कुछ भी हो, आ, कपड़े हो सकते हैं, ज्वेलरी हो सकता है, जो भी प्रोडक्ट कंपनी सेल कर रही है वही सेल करेगी, कोई नया प्रोडक्ट सेल करने का वो नहीं सोचेगी या फिर नए मार्केट में भी जाने का नहीं सोचेगी। मान लो मुंबई के मार्केट में हम बिजनेस कर रहे हैं तो हम ऐसा नहीं सोचेंगे कि चलो अभी नया ट्राई करते हैं, गुजरात में ट्राई करते हैं, राजस्थान में ट्राई करते हैं, नहीं, हम जहीं जहाँ पे है वहीं पे ऑपरेट करते जाएंगे। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि कंपनी ग्रोथ भी नहीं करने वाली, ग्रो करेगी, लेकिन वो जो रेट था हमारा उसी रेट पे उसी लेवल पे हम ग्रो करते जाएंगे। Now this strategy is followed by those firms which are satisfied with the present product market position. कौन से बिजनेस आएंगे यहाँ पे? ऐसे बिजनेस जो उनके करंट प्रोडक्ट मार्केट पोजीशन से सेटिस्फाइड है, मतलब हम जो प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं वो बराबर है, जिस मार्केट में हम ऑपरेट कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, वो भी बराबर है। ये जो कंपनी सोच रही है वैसी कंपनी अडॉप्ट करेगी स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी।
Now next is, for instance, if a firm gets 10% growth in sales in the Mumbai market, it may be satisfied with the same. ठीक है, अब यहाँ पे कंपनी ने यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि सेल्स में ग्रोथ हुआ है 10% का मुंबई के मार्केट में। अभी कंपनी यहाँ पे खुश है कि चलो हमने बराबर काम किया है, अभी हम मुंबई में ऑपरेट कर रहे हैं, 10% ग्रोथ हुआ है तो हम मुंबई में ही काम करते रहेंगे। ठीक है, हमें किसी और एरिया में नहीं जाना है। एंड दूसरा, हम 10% के रेट से ग्रोथ कर रहे हैं तो हम उसी रेट से ग्रो होते जाएंगे, हम ज़्यादा 20% 30% की नहीं सोचेंगे। ये हो गया stability strategy. Now stability strategy does not mean any growth at all. Firms adopted the strategy aim at moderate growth and profit. एक स्टेबल लेवल पे ग्रोथ भी होते जाएगा एंड उसी लेवल पे प्रॉफिट भी होता जाएगा। The firms make an attempt to improve efficiency through effective allocation and utilization of resources. Same level पे ही कंपनी क्या करेगी, रिसोर्सेस लाती रहेगी एंड उसका एलोकेशन करके यूज़ भी करती रहेगी। Now reasons और facts for adopting stability strategy. Several firms adopt stability strategy. Some may follow for a long period and others may follow it for a short period. The follow, following are the factors or reasons for adopting stability strategy. ये स्ट्रेटजी क्यों अडॉप्ट किया जाता है उसका रीज़न है बताया गया है। सबसे फर्स्ट आता है performance level. Management may be satisfied with current level of performance and they may like to continue with the same. Management may be unwilling to set higher performance targets as they may not be sure of various ways to attain the targets or they may not have the means, resources to attain the higher targets. Performance level की यहाँ पे बात की गई है। ठीक है, अभी मान लो हम एग्ज़ाम में कोई स्टूडेंट की बात करते हैं, ठीक है, अभी वो स्टूडेंट के मान लो सिक्सटी परसेंटेज आए हैं तो ही इज़ हैप्पी कि बराबर है, सिक्सटी परसेंट आए हैं मेरे लिए बराबर है, मैं इसी तरीके से आगे भी कोशिश करता रहूँगा। या फिर उसे लगेगा कि मेरे पास जो भी रिसोर्सेस है, मतलब मुझे जितने भी टाइम मिल रहा है, मेरे पास जितने भी पैसे हैं, उस हिसाब से मेरे इतने परसेंटेज बराबर हैं। सेम वे वैसे ही कंपनी की हम बात करेंगे तो कंपनी यहाँ पे खुश है, जो भी उसका परफॉर्मेंस हो रहा है, जो भी ग्रोथ रेट है, उससे वो कंपनी खुश है। ठीक है, आगे बढ़ने की अगर वो सोचे, हाई टारगेट्स अगर वो सेट करे तो कंपनी को ऐसे लग रहा है कि वो हाई टारगेट सेट करने के लिए उतने रिसोर्सेस लाने पड़ेंगे, उतने प्रोफेशनल क्वालिफाइड लोग लाने पड़ेंगे, ठीक है, नया प्रोडक्ट डेवलप करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हो सकती है कि ना कर पाए वो लोग, ठीक है। इसके लिए कंपनी उसका जो प्रेजेंट लेवल है उसमें वो खुश है, प्रेजेंट का जो परफॉर्मेंस लेवल है उसमें वो हैप्पी है। ये हो गया first reason. Now next one is profits. Profit की हम बात करेंगे। Firms adopting stability strategy may be satisfied with the current level of profit. Company उसके करंट लेवल पे जो प्रॉफिट हो रहा है उसमें वो हैप्पी है, उस प्रॉफिट में से शेयर होल्डर्स को जो डिविडेंड मिल रहा है वो लोग उसमें हैप्पी है, ठीक है, सब बराबर से चल रहा है। In such a situation firms may make additional efforts to expand into different markets and into different types of products. Firm may be content with the profits from current market and current product. ठीक है, in such a situation firms may make additional effort. Firm अगर चाहे तो एडिशनल एफर्ट ले सकती है, अलग मार्केट ट्राई करे या फिर अलग प्रोडक्ट ट्राई करे, नया प्रोडक्ट ट्राई करे। ज़रूरी नहीं है कि करे ही ट्राई, कंपनी पे डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन करंट सिचुएशन पे बिजनेस ओके है कि चलो बराबर है, हम स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी ही रखेंगे। थर्ड आता है रिस्क फैक्टर। रिस्क की हम बात करेंगे यहाँ पे। Stability strategy involves less risk. Yes, यहाँ पे रिस्क लेस हो गया क्योंकि कंपनी नया मार्केट नहीं ट्राई कर रही है, नया प्रोडक्ट भी नहीं ट्राई कर रही है, तो इसलिए रिसोर्सेज भी बहुत लाने की ज़रूरत नहीं है। जो भी लेवल है, जितना भी रिसोर्स आ रहा है वो बराबर है, वही लेवल पे कंपनी मैनेज हो रही है। Now stability strategy involves less risk as compared to growth strategy. Growth strategy में ग्रो करना है तो रिस्क लेना बहुत ज़रूरी होगा। Quite often in most firms the management may adopt conservative attitude towards risk and therefore they may continue with the same product and in the same markets as at present. Conservative approach management follow करता है, मतलब उसे लगता है कि बहुत ज़्यादा हम रिस्क लेने जाएं तो फिर करंट लेवल पे जो प्रॉफिट हम अर्न कर रहे हैं वो भी शायद हम खो देंगे। इसके लिए वो लोग ज़्यादा रिस्क लेना नहीं चाहते हैं, नया प्रोडक्ट उन्हें ट्राई नहीं करना है, नया मार्केट भी ट्राई नहीं करना है, करंट पोजीशन पे वो लोग वही मेंटेन करने के लिए मेहनत करते रहेंगे, इसलिए वो लोग ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे। ये हो गया third risk factor. Fourth one is resources.
जो भी अलग-अलग तरह के रिस्क, अ, रिसोर्सेज यूज़ होते हैं बिजनेस में, जैसे कि एम्प्लॉयज़ है या फिर नेचुरल रिसोर्सेज है, लैंड है, कैपिटल है। रिसोर्सेज की हम बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा नए-नए रिसोर्सेज लाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नया प्रोडक्ट भी हमें, अ, नहीं लाना है, यहाँ पे नया मार्केट भी कंपनी ट्राई नहीं कर रही है, उसी मार्केट में कंपनी ऑपरेट होने वाली है एंड वही सेम प्रोडक्ट वो सेल करने वाली है। Now firms using stability strategy may not require additional resources for product development and market development activities. देखिए, does not require additional resource, additional resource चाहिए ही नहीं, क्योंकि हम नया प्रोडक्ट भी नहीं बना रहे हैं या नए मार्केट में भी हम नहीं जा रहे हैं। This is because they concentrate in the current market with the current products. However, firm may spend additional fund on market penetration activities, that is increasing marketing efforts, sales promotion, advertising, etc. in the current markets to gain modest growth in the business profit. देखिए, हम नए मार्केट में नहीं जा रहे हैं, नया प्रोडक्ट नहीं ला रहे, बराबर है, जहाँ पे हम हैं वहीं ऑपरेट करेंगे, लेकिन वहाँ पे भी नए-नए बिजनेसेस ओपन हो रहे होंगे, कंपटीशन बढ़ने वाला है हमारे प्रोडक्ट के लिए या हमारे बिजनेस के लिए, तो जहाँ पे भी हम हैं वहीं पे भी, अ, मेंटेन होने के लिए भी एफर्ट्स तो लेने पड़ेंगे, ठीक है। सेल्स प्रमोशन करना पड़ेगा, एडवर्टाइजिंग करना तो पड़ेगा, ठीक है, तो व-, उसके लिए एडिशनल कैपिटल रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। मान लो कोई सुपरमार्केट है या कोई मॉल है, तो उसकी वो स्टेबिलिटी ग्रोथ, स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी वो यूज़ कर रहा है, ठीक है, उसे नए मार्केट में ट्राई नहीं करना है, बराबर है, लेकिन वहीं पे टिकने के लिए ऐसा तो हो सकता है ना कि उस मार्केट में कोई नया कॉम्पिटिटर आ गया या कंपटीशन बढ़ गया, तो वहीं पे टिके रहने के लिए ये सारे एफर्ट्स लेने होंगे। सेल्स प्रमोशन है, एडवर्टाइजिंग है, तो उसके लिए एडिशनल फंड रिक्वायर्ड हो सकता है, या फिर हम कहेंगे रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट हो सकती है ना। नेक्स्ट बात करेंगे एनवायरनमेंट की। एनवायरनमेंट के जो फैक्टर्स हैं उसकी बात करेंगे। Firms adopting stability strategy operates in a stable environment. In businesses के लिए एनवायरनमेंट कैसा होगा? स्टेबल, ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं होंगे ना, गवर्नमेंट पॉलिसी में ज़्यादा चेंज आएंगे ना, कॉम्पिटिटर के ज़्यादा चेंज आएंगे, कस्टमर फैशन के भी ज़्यादा चेंज नहीं आएंगे, ठीक है, सारी चीज़ें स्टेबल रहेगी, बराबर रहेगी। Changes in business environment are less and infrequent.
The customer preferences may not change much. The competitor strategies may not may remain more or less stable and government may not change policies relating to the industries. सारी ही चीज़ें कांस्टेंट रहेगी, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। फॉर इंस्टेंस, एग्जाम्पल दिए उन लोगों ने cement industry, paper industry and the like, ऐसी इंडस्ट्रीज़ के लिए ये सारी ही चीज़ें कांस्टेंट रहती है। Like the business environment is more or less stable and the firms operating in such industries may adopt stability strategy. ऐसे बिजनेसेस स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी को अडॉप्ट कर सकते हैं। However, if the business is subject to several constant environmental changes such as electronics, computer industry, the firm may try to adopt other strategic options rather than stability strategies. ऐसे बिजनेसेस जहाँ पे चेंजेस बहुत फास्ट होते हैं, ठीक है, एनवायरनमेंट में चेंजेस, जैसे हम कहें कपड़ों की बात करें, ज्वेलरी की बात करें, जो चीज़ें फैशन से रिलेटेड होती है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स है, कंप्यूटर इंडस्ट्री है, ठीक है, ऐसी इंडस्ट्रीज़ में भी कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है, कस्टमर की चॉइस फटाफट से चेंजेस होती रहती है, तो वैसे बिजनेस स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी अडॉप्ट नहीं कर सकते, उन्हें दूसरे ऑल्टरनेटिव्स में से सिलेक्ट करना होता है कि कौन सी स्ट्रेटजी अडॉप्ट करें। Even giant firms can collapse if they do not consider environmental changes. भले ही कोई बिजनेस बहुत आगे निकल गया हो, बहुत बड़ा बिजनेस बन गया है, लेकिन अगर वो इस टाइप का बिजनेस है जहाँ पे एनवायरनमेंट बहुत जल्दी से चेंज हो रहा है, ठीक है, और वो चेंजेस वो कंसिडर नहीं कर रहा है, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी रख रहा है, तो वो बिजनेस लॉस में जा सकता है, उसका कॉम्पिटिटर आगे निकल सकता है। Now next is expertise. Expertise की बात करेंगे, firms adopting stability strategy may carry on business strategy with current expertise of its workforce. Current जो एक्सपर्टाइज है, जो लोग काम कर रहे हैं बिजनेस में, उनकी जो क्वालिटी है, एक्सपीरियंस है, एक्सपर्टाइज है, उसे ही कंटिन्यूअसली वो यूज़ करके बिजनेस कर सकते हैं, ठीक है। Therefore there may be lesser need for regular training and development of the employees. Training development की ज़रूरत यहाँ ज़्यादा पड़ती नहीं है। क्यों? क्योंकि हम नया प्रोडक्ट तो बना रही रहे हैं, आर एन डी नहीं कर रहे हैं, इनोवेशन नहीं कर रहे हैं, तो ट्रेनिंग डेवलपमेंट की रिक्वायरमेंट है ही नहीं, सेम ही प्रोडक्ट बनाएंगे, सेल करते जाएंगे। However, firms that adopt growth, growth strategy and enter into new product lines and new markets need to upgrade expertise of employees with the emphasis on training and development. Of course, जो बिजनेस नया प्रोडक्ट लाना चाहते हैं, नए मार्केट में एंटर होना चाहते हैं, उन्हें कंटिन्यूअसली उनके एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग देते रहना पड़ेगा, ठीक है। उसकी वजह से ही क्या होगा, वो एम्प्लॉयज़ मार्केट में नई नए आइडियाज़ दे पाएंगे या नया प्रोडक्ट बना पाएंगे। ये हो गई बात एक्सपर्टाइज की। ना next is market share. Market share की हम बात करेंगे तो firms that adopt stability strategy are content with the current level of market share. Since the firm operates in the same market with the same product, the market share may also remain the same. Market share कैसा रहेगा? सेम ही रहेगा, क्योंकि सेम प्रोडक्ट ही बेचते जाना है, उसी एरिया में बेचते जाना है, ठीक है। तो शेयर भी हमारा कितना रहेगा, मार्केट शेयर भी वही रहेगा। However, some firms may adopt market penetration strategy whereby firm may undertake aggressive marketing efforts like advertising, sales promotion in the current market to increase market share. कोई कोई बिजनेसेस क्या कर सकते हैं, मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे, मतलब कि मार्केट में उनका मार्केट शेयर बढ़ाने की कोशिश करेंगे। प्रोडक्ट वही है, एरिया भी वही है जहां हम सेलिंग कर रहे हैं, खाली हम हमारा मार्केट शेयर बढ़ाएंगे। अब मार्केट शेयर बढ़ाना है तो प्रोडक्ट तो हमने नया लाया नहीं है, तो उसी प्रोडक्ट का हमें एडवर्टाइजिंग ज़्यादा करना है, मार्केटिंग ज़्यादा करना है, सेल्स प्रमोशन ज़्यादा करना है ताकि हमारा मार्केट शेयर बढ़ जाए, ठीक है। तो ये चीज़ें बिजनेसेस कर सकते हैं अगर उन्हें करना हो तो, मार्केट शेयर बढ़ाना हो तो, वरना वो सेम लेवल पे ही ऑपरेट होते जाएंगे। तो ये हो गया सेवेंथ मार्केट शेयर की बात। Now next is management philosophy. Management philosophy मतलब जो टॉप मैनेजमेंट है, जो डिसीजन मेकिंग कर रहा है, वो लोग क्या सोचते हैं बिजनेस के लिए, उनकी थिंकिंग क्या है लॉन्ग टर्म के लिए, उसे हम कहेंगे management philosophy. Normally the strategy is adopted by those firms that adopt traditional management philosophy. Uh, this strategy मतलब स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी मोस्टली कौन यूज करेगा? Traditional management. They adopt a narrow approach towards growth and development. कोई कोई बिजनेसेस है वो क्या सोचते हैं, बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं करना है, डेवलप नहीं होना है, हम जहाँ हैं वही खुश है, ठीक है। उन्हें डर लगता है ग्रोथ करने में, ग्रोथ करने में उन्हें ऐसे लगता है हम फेल हो गए तो हमारा लॉस हो गया तो, ठीक है। इसलिए वो लोग जो लेवल पे है उन्हें लगता है इस जिस लेवल पे हम प्रॉफिट कर रहे हैं, अच्छे से कमा रहे हैं, ठीक है, हम इसी लेवल पे ऑपरेट करते जाएंगे। उसे हम कहेंगे ट्रेडिशनल मैनेजमेंट अप्रोच या philosophy we can say. The management is contented with the current position in the market with the current product.
बिजनेस खुश है करंट पोजीशन से या करंट प्रोडक्ट से या करंट मार्केट से, तो वो हो गया हमारा ट्रेडिशनल मैनेजमेंट फिलोसॉफी। जबकि नई मैनेजमेंट फिलोसॉफी कैसी होती है, बिजनेस हमेशा ही आगे बढ़ने की सोचेगा, ग्रोथ स्ट्रेटजी अप्लाई करेगा बिजनेस में कि चलो हम नया मार्केट भी ट्राई करेंगे, नया या फिर नया प्रोडक्ट ट्राई करेंगे, कुछ ना कुछ वो नया करने की ट्राई करेगा। Now next is strategic advantage. If the firm's strategic advantage lies in the present business, it may pursue stability strategy. For instance, if a firm enjoys high image goodwill in the present business, then it is natural to remain in the same business to take advantage of image and goodwill. अब स्ट्रेटेजिक एडवांटेज, हमने जो स्ट्रेटजी अप्लाई की है बिजनेस में, अभी यहाँ पे हमने स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी ली है, बराबर। तो अब बिजनेस को स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी अप्लाई करने से फ़ायदा हुआ है, मार्केट में अच्छी इमेज बन गई है, गुडविल बन गई है, तो उसे क्या लगता है कि चलो अब हम यही स्ट्रेटजी फॉलो करते जाएंगे, जो भी हम स्टेबिलिटी हमने रखी है, जिस लेवल पे हम ग्रोथ कर रहे हैं वही हम करते जाएंगे, वही प्रोडक्ट बनाते जाएंगे या वही एरिया में हम ऑपरेट करते जाएंगे, ठीक है। तो वो लोग उसी को फॉलो करेंगे, उसे हम कहेंगे strategic advantage. Now next one is scope for functional improvement. Functional improvement, हमारे बिजनेस में अलग-अलग तरह के फंक्शंस जो होते हैं, परचेज है, प्रोडक्शन है, सेल्स, मार्केटिंग, यहाँ पे उसके स्कोप की बात की है। Now this strategy is adopted by some firms when there is scope for functional improvement through better allocation and utilization of resources. जब बिजनेसेस को लगता है कि हम जो रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हैं, अब वो रिसोर्सेज हम अलग-अलग डिवीजन में एलोकेट करते हैं, जैसे हम फाइनेंस की बात करें, ठीक है, पैसों की, अब पैसे अलग-अलग जो फंक्शनल डिवीजन है उसमें अलॉट होते हैं एज़ पर their requirement. तो अब उन्हें जब लगता है कि ये रिसोर्सेज यूज़ करके हम कहाँ ज़्यादा यूज़ करेंगे, कहाँ कम यूज़ करेंगे एंड हम ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करने वाले हैं, तो वहाँ पे ये स्ट्रेटजी अप्लाई होती है। Now for instance, a firm may be in a position to attain competitive advantage through research and development activities by allocating more funds to R&D activities and reducing funds on not so important activities. यहाँ पे उन लोगों ने एग्जाम्पल दिया है।
कोई बिजनेस है उसे ऐसे लग रहा है कि मैं मेरे पैसे आर एन डी डिपार्टमेंट में, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में अगर ज़्यादा एलोकेट करूं और बाकी सारी जो नॉन प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ है उसे हटा दूं, उसमें से पैसे निकाल लूँ और आर एन डी में ज़्यादा करूँ तो मेरा फ़ायदा हो सकता है, तो वो वहाँ पे ज़्यादा रिसोर्सेज एलोकेट करेगा। ठीक है, इसे हम कहेंगे फंक्शनल इम्प्रूवमेंट लाना। The firm may look for achieving the functional improvement, thereby generating efficiency and economy in the operation. The firm may look for achieving functional improvement. Firm क्या ट्राई करेगा, उसके बिजनेस के अंदर के ही जो फंक्शंस है उसमें इम्प्रूवमेंट लाएगा, देयरबाय जनरेटिंग एफिशिएंसी, जिससे उसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी। एफिशिएंसी का मतलब है जो बिजनेस की कॉस्ट है उसके अगेंस्ट जो उसका रेवेन्यू हो रहा है उसे हम देखेंगे, रेवेन्यू ज़्यादा हो रहा है तो एफिशिएंसी अच्छी है। ठीक है, तो एफिशिएंसी बिजनेस बढ़ाना चाहेगा। And economy in the operations, economy मतलब कम से कम कॉस्ट में हम बिजनेस को ऑपरेट करें, उसे हम कहेंगे इकोनॉमी इन द ऑपरेशन. तो बिजनेस ये दोनों ही चीज़ें ट्राई करेगा। चलिए, तो ये हमने 10 पॉइंट देख लिए अंडर स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी। अभी नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे ग्रोथ स्ट्रेटजी। ग्रोथ स्ट्रेटजी जहाँ पे बिजनेस ग्रोथ करने की सोचेगा, रिस्क लेगा, ठीक है, आगे बढ़ने की सोचेगा इन द मार्केट. लेकिन अब ये हम करने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में। स्टूडेंट्स, कोई क्वेश्चन हो तो आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देगा, कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.